खबर है Punjab से, जहां Punjab में सिख दुल्हनों के लिए ड्रेस कोड तय कर दिया गया है दोस्तों। जी हां, सिखों के पांच तख्तों के जत्थेदार की तख्त श्री हजूर साहिब में मीटिंग में इस प्रस्ताव पर मुहर लगाई कि दुल्हनें शादी में भारी लहंगा नहीं पहनेंगी। सिंह साहब ने मीटिंग में इस फरमान को अमल में लाने की बात कही, यानी अगर अमल में नहीं लाया गया तो सख्त कार्रवाई दी जाएगी। इसके लिए अपने सभी कबीलों को बता दिया गया है। इसके अलावा शादी के कार्ड पर दूल्हे के नाम के आगे सिंह और दुल्हनों के नाम के आगे कौर लगाने की बात कही गई है, क्लियर कट बता दिया गया है। आपको बता दूं कि तख्त हुजूर साहिब ने सिख कौम में विवाह संबंधी फैसले का स्वागत किया है। अच्छा, अब जत्थेदारों की मीटिंग के आदेश में कहा गया है, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, देख लीजिए कि लावा फेरे यानी कि गुरुद्वारा में सिख दूल्हा दुल्हन का जो विवाह होता है उसको लावा फेरे कहते हैं। उसमें सलवार कमीज व सिर लेकिन चुन्नी चुन्नी पहने पर भारी लहंगा पहनकर गुरुद्वारे में फेरे न ले, ऐसा कहा गया है। लावा के दौरान दुल्हनें काफ़ी भारी लहंगा पहन लेती हैं, जिसके कारण उनको फेरे लेने, उठने बैठने और माथा टेकने में परेशानी होती है। वहीं लावा के समय फूलों या चुन्नों चुन्नी की छत्र लगाने पर भी रोक लगा दी गई है Punjab में। डेस्टिनेशन वेडिंग डेस्टिनेशन वेडिंग बहुत चलता है, लेकिन अक्टूबर में श्री अकाल तख्त साहिब के पांच सिंह साहिबान ने सिखों के डेस्टिनेशन वेडिंग में आनंद कारज पर पूर्व प्रतिबंध लगा दिया था। सिंह साहब ने डेस्टिनेशन वेडिंग में आनंद कारज के लिए श्री गुरु ग्रंथ साहिब स्वरूप ले जाने पर भी रोक लगा दी थी। रिजॉर्ट या बीच यानी समुद्र किनारे पर शादी समारोह के दौरान होने वाले आनंद कारज के लिए श्री गुरु साहब ने स्वरूप ले जाने पर पूर्ण रोक लगाने का फैसला लिया था। साथ ही जो आदेश हुआ है उसमें यह भी कहा गया है कि आनंद कारज के लिए स्वरूप को समुद्र किनारे या फिर रिजॉर्ट में ले जाकर सिख मर्यादाओं का घोर उल्लंघन हो रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जिन शादी समारोह में मांस, मदिरा और तंबाकू आदि परोसा या खाया जाएगा वहाँ भी स्वरूप ले जाने की मनाही होगी। तो दोस्तों, आपकी इस बारे में क्या राय है, जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।